दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है।
जैसे आप bhole baba की जब पूजा करते हैं ना, तो आप वो आपको ना जो चीज़ आपको चाहिए वो चीज़ आपको देते हैं कि भाई ये चीज़ तू ले ले, लेकिन इस चीज़ को पाने के बाद समझ जा इसकी वैल्यू नहीं है कुछ,
<laughs>
अभी से जान ले इस बात को, क्योंकि तू मेरा भक्त है, मैं तुझे दस साल ख़राब करके रियलाइज़ नहीं कराना चाहता। क्या चाहिए, वेब सीरीज़ आ रही है, इसको हिट कर देगा, कर दी, अब आगे एक और आएगी, फिर उसको भी हिट करेगा। इससे बढ़िया हर बार तू कर्म पे ध्यान देना, तू काम कर, रोजगार पैदा कर लोगों के बीच में, जिन लोगों को मुसीबतें हैं उनकी बातें सुन, उनको सॉल्व कर, उनकी चीज़ें कर, मोह से दूर भागना। तो bhole baba की तो ये चीज़ एकदम।
इस पे बात करता सेम मुझे भी जो आपने कहा एग्जैक्टली मुझे वही फील होता है कि जो भी आप मांगते हो उनसे मिल जाता है झट से।
हाँ जी करते हैं जी।
कभी कभी झट से दर्द भी महसूस करवा देता है आपको।
हाँ।
आपके साथ ऐसा हुआ है?
मेरी बहुत एक अलग कनेक्टिविटी है उनके साथ।
बोलो।
हाँ, मेरी जो कनेक्टिविटी है वो shivling से है। मतलब मैं bhole baba जी को जब भी महसूस करता हूँ उनकी एनर्जी, वो मैं shivling से बहुत ज़्यादा महसूस करता हूँ।
क्यों?
वो है मन जहाँ से मिला जैसे मिला। मुझे ऐसा लगा कि यहाँ से मेरा मैं मेरी दादी हॉस्पिटलाइज थी और मुझे अचानक से ये बात पता लगी कि दादी हॉस्पिटलाइज है। मेरा दादी से बड़ा लगाव है। मैं सोकर उठा था सुबह सुबह, मैंने अपनी चाचा के लड़के को बड़ा घबराहट में देखा, तो मैंने पूछा तो वो मुझसे ज़्यादा बातें बताते नहीं है परिवार की, भाई को टेंशन हो जाएगी, काम वाम करते हैं, दस तरह की चीज़ें करते हैं। तो मैंने फिर भी जानना चाहा, उसने बताया माँ जी हॉस्पिटल में एडमिट है। मुझे उस टाइम पे बस एक ही चीज़ महसूस हुई कि माँ के साथ मेरा लास्ट मोमेंट क्या था, मेरी दादी के साथ मेरा लास्ट मोमेंट क्या था, मुझे याद नहीं आ रहा था। मैं फटाफट से हॉस्पिटल में पहुंचा और मैंने उन जिस कंडीशन में उनको देखा वेंटिलेटर में, मैं, मैं रोने लगा वहाँ पे। मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने मुझे पहचान लिया था। मैंने कहा देखो डॉक्टर साहब कुछ भी जान लगा दो आप इनको बचा लो। उसने कहा अमित नहीं यार, बहुत मुश्किल चांस है। तो अभी मैं घर पे गया तो घर पे रोआ राट मचा हुआ था बहुत ज़्यादा, क्योंकि दादी के बहुत करीब हैं सब, दादी का संघर्ष सबने बहुत देखा है।
तो जब मैं घर पे गया, मैंने छोटे भाई को रोते हुए देखा, मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा अरे यार अगर ये रोएं तो इनके लिए दुनिया में आग लगा दें, छोटे भाई हैं हमारे और ये रो रहे हैं सामने, क्योंकि दादी की बात थी, लास्ट वो चल रहा था, डॉक्टर ने कह दिया था टाइम ख़त्म है, आप तैयारी कर लीजिए। बहुत बुरा होता, मैं बड़ा परेशान था उन दिनों। पूजा पाठ मेरे पर लगातार लगा हुआ था कि कोई रास्ते खुल जाएं, क्योंकि अब तो ना तो यहाँ फेम काम आ रहा है, ना पैसा काम आ रहा है, ना कुछ आ रहा है, भगवान है जो बस एक उम्मीद जिनसे रखते हैं। तो मुझे किसी ने कहा कि अमित आप जल चढ़ाइए, दूध चढ़ाइए, कल के दिन ना आप दूध चढ़ाइए। मैंने कहा ठीक है। तो मैंने सुबह दूध चढ़ाया जाके, और मैं जाके आराम से जब मैं हॉस्पिटल गया उस टाइम कह रहे हैं कि लास्ट है, सारी चीज़ें वो चल रही है, बड़ा परेशान था। तो मुझे पूरे दिन, दो दिन से तो नींद नहीं आ रही थी। मुझे फाइनली घर वालों ने बोला कि थोड़ी देर सो जाओ, तो मेरे मुझे नींद नहीं आ रही थी। अच्छा, मैंने उन दिनों गर्मी का मौसम था, जून मई जून का बहुत मौसम था, तो मेरी दादी हॉस्पिटल में बिल्कुल ऐसी इस कंडीशन में थी। तो मैंने भी उन दिनों सोचा कि मैं ज़मीन पर ही सोऊंगा, अगर मेरी दादी की ये कंडीशन है तो मैं ना मैं एसी चलाऊंगा ना मैं पंखा, मतलब मैं कोई ऐसो आराम वाली ज़िंदगी नहीं जीऊँगा कि गाड़ी में घूम रहा हूँ, एसी चल रहा है, घर में बेड पे सो रहा हूँ, ज़मीन पे सोऊंगा, चाहे तपती गर्मी में रहे चाहे कैसे भी रहे। तो रात के बारह बजे से पाँच बजे तक मैं करवटें बदलता रहा, करवटें बदलता रहा। मुझे पता था बस अब मेरे पास फ़ोन आने वाला है जिसमें बोलने वाले हैं कि ऐसे ऐसे हो गया। मेरी पाँच मिनट के लिए नींद लगी होगी क्योंकि अड़तालीस घंटे से ऊपर हो गई थी, तो वो ऑटोमेटिक आपको नींद आ जाती है। अब जब मेरी दस मिनट वो लगी तो साढ़े छः बजे का टाइम हो रहा होगा, पाँच बजे के बाद से मेरे वीडियो कॉल आती है चाचा जी की। मेरी आँख खुली एकदम से, वीडियो कॉल, वीडियो कॉल पे दादी। <laughs> वो तो मुझे वो भैया कहती हैं, तो उन्होंने कहा भैया ऐसे बोला, मैं फटाफट गया बाथरूम में, मैं मतलब उस कुछ पहन कच्चा ही पहन रखा था, मैं अपने कमरे में वॉशरूम में या कमरे में कहीं पे गया, मैंने फटाफट टी शर्ट पहनी और आ, आ, लिया ड्राइवर को और मैं फटाफट जाके हॉस्पिटल में मैं पहुंचा। तो मैंने डॉक्टर से पूछा कि क्या हुआ, डॉक्टर ने कहा पता नहीं। कह रहे हमें नहीं पता यार। इससे आधारित एक कहानी है कि ब्रह्मा जी माँ पार्वती जी से नाराज़ हो जाते हैं। माँ पार्वती कारण पूछ रही हैं कि क्या कारण है, क्यों नाराज़ है, तो वो बताते हैं, कहते हैं मैं और विष्णु जी कुछ लिखते हैं, किसको क्या देना है, किसका भाग्य कैसा बनना है, क्या लिखते हैं, सब कुछ बना देते हैं।
अब हमने सब कुछ लिख दिया है। फिर वो व्यक्ति bhole baba की पूजा करता है। हमारा सब लिखा हुआ बनाया हुआ सब मिटा देते हैं bhole baba, अपने हिसाब से दे देते हैं। ये खासियत है उनकी। वो आपकी सबसे प्यारी चीज़ को आपसे जब तक अलग नहीं होने देंगे, जब तक आप उनसे कहते रहोगे अलग मत होने देना। अलग करेंगे क्योंकि प्रकृति का नियम है, आया है तो इंसान जाएगा, लेकिन उस वे में अलग करेंगे आपको दर्द का एहसास नहीं होगा। आपको बड़े प्यारे तरीके से बताया जाएगा कि अब राइट वे है, अब इनको जाना है, अब या तो आप सरेंडर कर दो मेरे सामने या फिर आराम से रहो, आराम। तो एक वही एक समय होता है। तो उनसे मेरी ये कनेक्टिविटी है। मैंने फिर उसके बाद सोमवार के व्रत बोले कि मैं पूरी ज़िंदगी सोमवार के व्रत रखूँगा। डेढ़ साल हो गए आज मैं सोमवार का व्रत रखता हूँ। रात से स्टार्ट होता है और ट्यूसडे मॉर्निंग में सूर्य को, सूर्य महाराज जी को देख के, प्रभु सूर्य को देख के मैं खोलता हूँ। छत्तीस सैंतीस घंटे का होते हैं वो।
पर क्या आप खाते नहीं?
मैं कुछ भी नहीं खाता, सिर्फ फ्रूट और दूध ले लेता हूँ हर सोमवार।
हर सोमवार?
और मंगलवार को खोलता हूँ मैं।
वाह
और वही मैंने ज़िंदगी भर के लिए बोल दिया।
वाह।
मैंने कहा ये मेरा एक, क्योंकि मुझे पता bhole baba जी आप पे कोई फ़र्क नहीं है इन चीज़ों का, आपके लिए तो सब एक बराबर है, लेकिन ये मेरा त्याग है। मैं अपने आप को थोड़ा त्यागना चाहता हूँ कि मैंने आपसे कुछ मांगा, आपने दे दिया, अब मैं अपने आप को थोड़ा सा बस ऐसे त्यागना चाहता हूँ कि ये दो दिन कम से कम मैं ऐसे रखूँ, खाने पर कंट्रोल रहे, सोच पर कंट्रोल रहे, बुद्धि अच्छी चले, किसी को गलत ना बोला जाए। मैं अवॉइड, सोमवार को मैं काफ़ी चीज़ें अवॉइड करता हूँ कि इनसे नहीं मिलूंगा, गाली देते हैं, इनके मुंह से गाली बहुत निकलती है, <laughs> इससे नहीं मिलूंगा, ये कामा का की बातें बहुत ज़्यादा करता है। तो वो दो दिन बड़े अच्छे रहते हैं। बॉडी का टेम्परेचर भी मैंने फील किया है काफ़ी अच्छा रहता है। तो मैं किसी भी कैरेक्टर को देख के वेट बहुत घटाता हूँ बढ़ाता हूँ, इससे मुझे बहुत आसानी मिलती है।
हम्म।
अभी मैंने वैसे बाईस किलो वजन घटाया था इस कैरेक्टर के लिए, स्टूडेंट कैरेक्टर प्ले करना था, तो बड़ी आसानी मिलती है, जल्दी हो जाता है वो। तो ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव,
ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव भाई।
तो बहुत उनके अंदर एक, एक उनका एक और किस्सा है, बोले, वैसे तो बहुत किस्से हैं bhole baba जी के। एक किस्सा, एक चोर था, वो गांव में चोरी करता था। तो एक दिन गांव वालों ने डिसाइड किया कि पकड़ना है भाई इसको, लेकिन चोर अपनी आदत से मजबूर था, उसको चोरी करने जैसी वो घुसा तो उसको पता लग गया, उसको घेर लिया। लेकिन उसने सोचा मैं मंदिर के अंदर चला जाता हूँ, यहाँ कौन सा कोई चेकिंग लेने आएगा, तो वो मंदिर के अंदर चला जाता है। लेकिन वही है, आदमी अपनी आदत से बाज थोड़ी ना आता है। अब वो मंदिर में है, लेकिन वहाँ भी वो घंटी देखता है। जैसे ही वो घंटी देखता है एकदम से उसको लगता है चुराई जाए। तो उधर ही shivling होते हैं, तो वो shivling के ऊपर पाँव रखता है और घंटी को उतार लेता है। तभी वहाँ शिव जी प्रकट हो जाते हैं।
शिव जी कहते हैं बताओ क्या चाहिए? वो कहता है क्या चाहिए? जी मैं तो चोर हूँ, पापी आदमी हूँ, फिर भी आप ऐसे कह रहे हैं क्या चाहिए? और उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर कोई दूध चढ़ाता है, कोई बेल के पत्ते चढ़ाता है, बेल पत्थर चढ़ाता है, तो पहला ऐसा व्यक्ति है भाई जिसने अपना पूरा शरीर मेरे पे चढ़ा दिया, तो बता तुझे क्या चाहिए। तो इतने सीधे भी हैं वो।
ओके। uh, मेरा शिव जी का मंत्र है ओम भैरवाय नमः। मतलब मैं भैरव की पूजा करता हूँ।
ओम भैरव जी
भैरव को जानते हो आप?
जी।
क्या सोचते हो उनके बारे में?
मुझे जब जब भैरव जी का मैं बारे में सोचता हूँ तो मैं कहीं ना कहीं उन्हें शिव जी जी के बड़े करीब पाता हूँ, बहुत ज़्यादा। और उनको मैं ऐसे भी पाता हूँ कि शिव जी जी का जो दिशा निर्देश है उसके कहीं ना कहीं बड़े करीब जाके उनके सारे के सारे कार्य वही होते हैं। आपका क्या सोचना है?
मैं उन्हें अवतार नहीं बुलाना चाहता।
जी।
एक तरह से वो एक उनके एक अवतार है, पर भैरव आपसे काम करवाते हैं।
जी। हम्म।
मतलब आपका काम झट से करवा देते हैं, पर आपको और भी काम देते हैं।
हम्म।
और मैं पूरी तरह से सम, समझा नहीं हूँ, पर उन ओम भैरवाय नमः पर जाप कर रहा हूँ बहुत आजकल, और बहुत कुछ हो रहा है ज़िंदगी में। तो पहले मुझे ऐसा लगता है कि मुझे सब कुछ पता है, podcast के थ्रू इतना सब कुछ सीखने को मिलता है।
जी।
उनका जाप करने के बाद पता चला कि मुझे बहुत कम पता है। तो मैं बस अभी उन, जैसे आपने कहा कि अगर आप किसी की पूजा करते हो तो आप उनकी तरह बन जाते हो थोड़े थोड़े।
हाँ।
तो जैसे कि भैरव बाबा शिव जी के भक्त हैं, मैं भी शायद शिव जी का भक्ति बन रहा हूँ, बस इतना ही जाना है मैंने। पर मेरा एक लाइफ का गोल डेफिनेटली है कि मुझे भैरव के मंदिर खोलने और बनाने हैं भारत में, क्योंकि कहा जाता है कि पहले भारत में बहुत सारे भैरव के मंदिर होते थे, पर आजकल नहीं है।
हम्म। अच्छा।
तो एक, एक लाइफ गोल आ चुका है उनके थ्रू।
अच्छा।
हाँ, इसमें आप मेरी मदद करोगे बाद में, ज़िंदगी में, बाद में।
<laughs> ठीक है, कभी भी आपके साथ हमेशा खड़े। मैंने ग्यारह ज्योतिर्लिंग कर लिए हैं।
ओके ओके।
एक ज्योतिर्लिंग है तो जब भी हम जाते हैं किसी भी ज्योतिर्लिंग में तो हमेशा आसपास जो भी भैरव जी का मंदिर होता है तो वहाँ के दर्शन ज़रूर करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसे बताया जाता है कि भैरव जी काफ़ी मंदिरों की, शिव जी के मंदिरों की उनके आसपास रह के रक्षा करते हैं।
रक्षा। हाँ, आ, जैसे कि वहाँ भी एक भैरव की मूर्ति रखी हुई है, वहाँ शिव जी की मूर्ति है, उसके साइड में एक छोटी मूर्ति भैरव की मूर्ति है।
वो देखो अथर्व के पीछे।
हाँ जी, हाँ जी। अच्छा।
तो भैरव की मूर्ति पे हमेशा एक वो काले कलर का कुत्ता रहता है।
जी।
तो वो कुत्ता रक्षक होता है इंसान का।
जी। जी।
और आ, ये मैंने जाना भैरव के बारे में कि भैरव आपकी भी रक्षा करता है पर आपकी भक्ति की रक्षा करता है। कि आपकी भक्ति से जो चीज़ आपको दूर लेके जा जा सकते उन्हें भी थोड़ा अटैक करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बहुत कुछ हुआ जब उनकी पूजा स्टार्ट करी मैंने, मेरे लाइफ में बदलाव आ गए।
हम्म।
तो बस यही जाना है।
भक्ति मुझे लगता है बहुत बड़ा बदलाव लाती है आपके जीवन में, क्योंकि आप वही है, आप ना मोह को छोड़ के वो चीज़ कर रहे हैं, क्योंकि ये तो कलयुग है, तो यहाँ पे तो सिर्फ नाम के जप से ही प्रभु को ऐसे लगता है, क्योंकि आज के समय में तो इतना ज़्यादा लोगों के अंदर इतने ज़्यादा जल्दी जल्दी वाली चीज़ें आ गई हैं ना, कि वो जो आपसे आप सोचिए ना कि, कि पहले कितने वर्षों में कितने समय तक प्रतिज्ञा की जाती थी, योग किए जाते थे, तब प्रभु प्रकट होते थे। हाँ। अच्छा, मुझे कारण ये भी लगता है कि कलयुग में प्रभु के साक्षात दर्शन जो नहीं है, इसका आपको कारण क्या लगता है? क्योंकि त्रेता में, द्वापर में, सतयुग में है। मुझे इसका सबसे बड़ा कारण क्या लगता है कि प्रभु को पता है कि ये एक ऐसा युग है कि जहाँ इंसान किसी की कदर नहीं कर रहा, ना माँ की, ना पिताजी की, ना बहन की। तो ऐसा ज़रूर होता कि अगर प्रभु प्रकट होते ना और किसी ने बहुत टाइम तक प्रतिज्ञा की होती और उसके लिए प्रकट ना होते, तो वो इंस्टाग्राम पे लाइव चला जाता कि आज से मैं आपको त्याग रहा हूँ, आज से मैं आपको नहीं, वो आपकी पूजा नहीं करूँगा। क्योंकि ये उस चरम पे है कलयुग कि आदमी को जहाँ बेनिफिट दिखा आदमी वहाँ हो गया, जहाँ नहीं दिखा उसको तुरंत त्याग दिया। पहले ऐसा नहीं था, लोग बहुत ज़्यादा डरते थे। हालांकि द्वापर तक आते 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 बहुत चेंज हो गया।
यहाँ लोग बहुत ज़्यादा प्यार करते थे प्रभु से।
हाँ, बहुत ज़्यादा प्यार था। प्यार अभी भी लोगों में बहुत ज़्यादा है। जिसके अंदर भक्ति है उसके अंदर प्यार है, उसके अंदर प्रेम है। मतलब जब मुझसे कोई एकदम क्लोजली जब जाके बात करते हैं, शिव जी जी की बातें करते हैं, तो जब वो कुछ बातें मुझे कहते हैं या बताते हैं तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं कहता हूँ कुछ भी बात कर लेना, ऐसी बात मत कहना जिससे मैं ऑफेंड हो जाऊँ।
क्योंकि मेरा जो प्यार है वो बहुत ही ज़्यादा निस्वार्थ है, बहुत ज़्यादा निस्वार्थ है, कुछ भी मत बोलना भाई।
हम्म।
तो ये प्रेम प्रेम ही है कि भाई मैं कुछ सुन नहीं सकता, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये मुझे एक लगता है कि प्रेम अभी भी है, लेकिन अभी ये हो गया कि लोगों में त्यागने का बहुत जल्दी है कि त्याग दिया कि नहीं भाई, बेनिफिट देखते हैं कि इस चीज़ से बेनिफिट हो जाए, उस चीज़ से बेनिफिट हो जाए।
Okay. हम ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं Podcast पर?
<laughs>
नहीं, मैं सच में जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि भगवान हमारे थ्रू ऐसी बातें क्यों करवा रहे हैं। मैं अक्सर Podcast के बारे में भी ये सोचता हूँ कि ऐसी बात है मैं ज़िंदगी में करता था Podcast से पहले, पर आजकल आप जैसे लोग मिल रहे हैं जो Podcast पर आकर ऐसी बातें कर रहे हैं।
हम्म, जी। हम्म।
बहुत सारे दिव्य लोग आ जाते हैं Podcast पर, ऐसी बातें करते हैं। तो मैं ये मैं ये मानता हूँ कि ऊपर वाले की मर्जी है ये।
मैं पहले भी आपसे वही बात कह रहा था कि सब जो भी है सब चलता तो वहीं से है, बस हमें लगता है ऐसा कि हम कर रहे हैं।
क्या
ये टूट जाता है, मैं एक घमंड है, ये टूट जाता है कुछ टाइम बाद। अगर आज भी आपको यही लग रहा है कि हाँ मैं, मैं कर रहा हूँ ये सब इसकी वजह से हो रहा है, नहीं कुछ भी नहीं है। हम सब तो एक जरिया है, जरिया है, चलता जा रहा है। जहाँ हमारी ड्यूटी पूरी, हम पूरे, ख़त्म, फिर कोई और आएगा, फिर वो करेगा। सब एक जरिया बने हुए हैं और जरिया हम सिर्फ इसलिए बने हुए हैं कि समाज के बेहतरी के लिए।
ये मैं Podcast पर बहुत कम कहता हूँ, पर ये जो नीला कलर है आपको पता है ना कि क्यों हमने सेलेक्ट किया।
जी। समझ सकता हूँ मैं।
हाँ, तो आ, अच्छा है कि
हाँ, पूरी वाइब्रेशन है पूरी की पूरी। आपने तो पूरा माहौल बना रखा है।
यहाँ मैं ध्यान कर, करने बैठता हूँ हमेशा।
अच्छा।
मतलब आपके Podcast के पहले जहाँ आप बैठे हो वहीं ज़मीन पर बैठकर मैं ध्यान करता हूँ।
अच्छा।
पता नहीं क्यों ये मैं कर्म भूमि मानता हूँ खुद की, पर मेरे लिए मेरा मंदिर और कर्म भूमि एक ही है इस फेज़ में।
हम्म। ऐसे है, ऐसे है।
शायद बाद में ज़िंदगी में ये बदलाव आएगा, पर पता नहीं क्यों यार यहाँ आकर पता चला है कि ये मेरे इष्ट है, तो अच्छा लगता है इनकी बातें करना।
हम्म। हम्म।
ये हमने प्लान नहीं किया था, हमने कुछ डिसाइड नहीं किया था कि क्या बात करेंगे, पर शिव जी की बातें कर रहे हैं अभी।
हम्म, हो गए। हाँ,
आप भी ढूंढ रहे हो उन्हें, मैं भी ढूंढ रहा हूँ उन्हें।
हाँ, वो हमारे अंदर है, हमारे अंदर है।
हाँ, शायद आप भी जान रहे हो उन्हें, मैं भी जान रहा हूँ उन्हें,
देखो वो जान कोई नहीं सकता उन्हें, जान नहीं सकता, कोशिश भी नहीं कर सकते हम, है ही नहीं, हम उस लायक ही नहीं है।
कोशिश कर रहे हैं। <laughs>
भाई इतने पापी आदमी हैं हम, इतने पाप भरे हुए हैं ना हमारे अंदर, बहुत ज़्यादा पापी हैं हम, तो कुछ भी नहीं है उनके, कुछ भी नहीं हो सकते हम उनके, कुछ भी नहीं है। वो इतना बड़ा दिल रखते हैं कि वो हम पे बस मेहरबान है, वो उनका इतना बड़ा दिल है, हम तो भाई कुछ भी नहीं है।
मैं बस जय भोलेनाथ कहना चाहूँगा।
हर हर महादेव, जय श्री महादेव शंभू।
जय भोलेनाथ, जय श्री महादेव शंभू।
दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे और डेफिनेटली TRS clips hindi को सब्सक्राइब कीजिए।